हाय फ्रेंड्स, आज एक सक्सेस स्टोरी है Goddess Hecate की और इस सक्सेस स्टोरी के बाद थोड़ी देर के बाद मैं Goddess Hecate का प्रेयर डालने वाली हूँ, तो उसको ध्यान से आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि कल और परसों ट्वेंटी सेवन को मेन अमावस्या है, न्यू मून, तो न्यू मून के डे हम Goddess Hecate की जो चाबियाँ आप लोगों ने रखी हैं उन सबको एक्टिवेट करने का, उन सबको चार्ज करने का टाइम आ चुका है। ओके, और चार्ज करना भूलिएगा मत क्योंकि सारे महीने आप लोगों को इसी पावर के साथ रहना है, इसी पावर से आप अपनी विशेज़ मैनिफेस्ट करोगे, प्रॉब्लम से निकलते रहोगे। ठीक है, सो इसलिए प्लीज़ मैं दो दिन पहले ये वीडियो डाल रही हूँ, आप लोग सब अपनी अपनी चाबियों को ट्वेंटी सेवन्थ की नाइट को, ट्वेंटी सिक्स की नाइट को भी कर सकते हो, ट्वेंटी सेवन्थ की नाइट को भी कर सकते हो, दोनों नाइट्स को भी कर सकते हो। तो एक्टिवेट करना, चार्ज करना मत भूलिएगा, मैं बता रही हूँ। अभी फ़िलहाल आते हैं इस सक्सेस स्टोरी पे। ये लिखती हैं, hello Suman ma'am, thank you so much, आपने Goddess Hecate के बारे में वीडियो शेयर किया, uh, ये सच में बहुत मिराकुलस है मैम। मेरे मेरी एमपीएससी की एग्ज़ाम और सीईटी एग्ज़ाम दोनों एक ही दिन था, ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू को, और मुझे दोनों ही एग्ज़ाम्स देने थे। मैं बहुत टेंशन में आ गई थी। सत्रह तारीख को मैं Goddess Hecate को मैंने Goddess Hecate को प्रे किया, कुछ भी करके कोई एग्ज़ाम पोस्टपोन करवा दो। उसी शाम को फिर सडनली सीईटी एग्ज़ाम की तरफ से डेट चेंज करने की डेट आ गई ma'am. This is really miraculous. Okay, ऐसा होता नहीं है इतने शॉर्ट नोटिस पे, बट ये हुआ। ओके, एंड आप विश्वास नहीं करोगे, बीस तारीख के शाम साढ़े आठ बजे तक सीईटी एग्ज़ाम डेट चेंज हो गई थी और मैं डन सॉरी दोनों एग्ज़ाम अटेम्प्ट मैंने दोनों एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर लिया। ट्वेंटी वन को एमपीएससी का एग्ज़ाम दिया और कल ही मेरा सीईटी का पेपर हुआ। Okay, thank you so much ma'am for such a wonderful prayer and video. Thank you so much Goddess Hecate. It is magical experience for me. Lots of love and blessings to you ma'am. Thank you so much dear, thank you. And yes, Goddess Hecate के मिराकल्स काम कर रहे हैं। जिन लोगों ने चाबियां नहीं रखी हैं, आज से ही एक चाबी अपने घर में से कोई सा भी स्पेयर चाबी जो थोड़ा साफ सुथरा हो, आयरन की होनी चाहिए, आयरन की बेस्ट होता है, आयरन की नहीं है तो फिर जो भी चाबी अवेलेबल है ले लो, उस चाबी को अपने पास रख लो। ये Goddess Hecate का सिंबल है। ओके, इस चाबी को लेकर के आप जो भी प्रेयर करोगे, जो भी हेल्प मांगोगे, तुरंत मिलती है। लेकिन अभी न्यू मून है ट्वेंटी सेवन को, और हर इस चाबी को हर न्यू मून पे हम चार्ज करना शुरू करेंगे ताकि ये एक ऐसा आ, मैं क्या बोलूँ, जादुई बन जाए आपके पास सामान कि आप कभी कोई प्रॉब्लम में हो, कभी कोई विश इंस्टेंट चाहिए, बस आपने चाबी ली, प्रेयर किया एंड वो चीज़ हो गई। ओके, सो इतना इजी रखने के लिए ये चीज़ है। नाउ अभी फटाफट से अपनी अपनी चाबियों के साथ रेडी रहना। I think थोड़ी देर में ही मेरी वीडियो नेक्स्ट अपलोड हो जाएगी जिसमें हम Goddess Hecate के प्रेयर्स के बारे में बात कर रहे हैं और इस चाबी को लेकर के जो भी डाउट्स हैं आप लोगों के मन में थोड़े बहुत, वो सब उस वीडियो में मैंने क्लियर किया हुआ है, उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। एंड ट्वेंटी सेवेंथ की नाइट उस वीडियो को आप लोग जो प्रेयर्स हैं उसमें जो चैंटिंग है उसको करना मत भूलिएगा। ओके, क्योंकि ये न्यू मून मिस हो गया तो फिर आपको लंबा वेट करना पड़ेगा, मतलब बहुत सारे दिन वेट करना पड़ेगा और तब तक बीच में हमें पता नहीं है लाइफ कभी क्या दिखा दे कभी क्या दिखा दे, तो हमें तो प्रिपेयर रहना चाहिए अपने अपने औजारों के साथ एंड ये हमारी लाइफ का सबसे बड़ा औजार है। Okay, so that's all guys, thank you so much and God bless you all.